नोट बंदी के बाद देश भर के एटियम और बैंकों के बाहर लंबी लंबी लाइनों में लगे लोग परिशान हैं तो वहीं विपक्ष इस फैसले का पुर्जोर विरोध कर रही है इस सब बीच बीजेपी नेता राम माधव ने पैसे के लिए लाइन में लगने को देश भक्ती का इमतिहान बताया है नोट बंदी का विरोध कर रहे विपक्ष को आड़े हाथ लेते हुए बीजेपी के राष्टी महासचिव राम माधव ने ट्विट कर कहा कि इन दोनों हम यह सब लंबी लंबी लाइने बहुत देख रहे हैं या देश भक्ती का इमतिहान है वरना सामान दोनों में तो हर कोई देश भक्त बनता है इसके साथ ही राम माधव ने टीवी चैनल के वीडियो पर रिट्विट किया कि देश भक्तों से मिलना चाहते हैं तो इसे देखे इससे पहले राम माधव ने सरकार की नोट बंदी के फैसले का विरोत कर रहे विपक्ष के रुख पर सवाल उठाया था और कहा था कि क्या वे गरीबों के साथ खड़े हैं या काला धन रखने वालों के साथ जो लोग राजनीती में और टिकट बटवारे में काले धन का इस्तेमाल करते थे उनका दुखी होना स्वाभाविक है आपको बता दें कि 8 डवंबर को मोधी सरकार ने 500 और 1000 रुपे के नोट बंद करने का एलान किया था जिसके बास सही पूरे देश में लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है नोट बंदी पर मचे बवाल के बीच आरोप प्रत्यारोप का सिलसला जारी है और अब इस मामले पर राम मादो का ऐसा बयान आया है जिसका विपक्षी दलों ने विरूत किया है देखते रहेए डीवी लाइफ इस भर में नोट बंदी को लेकर अफरा तफ्री मची है इसे फैसने से लोग पूरी तरह त्रस्त हो चुके हैं और नोट बंदी जिन्दगी पर भारी पड़ी नजर आ रही है नोट बंदी ने छीन ली 25 जिन्दगी जी हाँ सही सुना आपने नोट बंदी के फैसले के बाद से ही पूरा देश बेहाल है लोग भूके प्यासे रातों की नींद गवा कर बैंको और एटियम के बाहर कतार में खड़े हैं क्या बूडे, क्या जवार, क्या औरते, क्या बच्चे सभी एक ही कतार में खड़े हैं ताकि अपनी ही जमापूंजी हासिल कर जीवन चला सके नोट बंदी ने जिन्दगी की रफ्तार पर बेडियां डाल दी हैं लोग आसहाय हैं नोटों से जुड़ी इस जद्दो जहत के बीच जहां जिन्दगियां बेहाल हैं तो कहीं जिन्दगिया सरकार के फैसले के सामने दम तोड़ती नजर आ रही हैं खबरों के मुताबिक पिछले 6 दिनों में 25 लोग सदमे या फिर इलाज ना मिलने से दुनिया से रुक्सत हो गए नोटबंदी ने इंसानियत का इस कदर गला खोट दिया कि धर्ती पर भगवान कहे जाने वाले डॉक्टर का पेशा भी शर्मसार हो गया ऐसी ही गटनाव पर आप भी नजर डाले कि आखिर देश में हो क्या रहा है यूपी के गौरकपूर में जब महिला को पता चला कि उसके 500 और 1000 के नोट अब नहीं चलेंगे तो कथित तौर पर सदमे से उसकी मौत हो गई 36 गड में 45 वर्षिय किसान ने कथित तौर पर खुदकुशी कर ली बताया जाता है कि वह कई बार लाइन में लगने के बावजूत बंध हुए नोट नहीं बदलवा पाया था मद्यप्रदेश की सागर कस्पे में काफी देर तक खड़े रहे बुजूर्ग का दिल का दौरा पढ़ने से निधन हो गया इसी तरह गुजुरात के सुरिंदर नगर जिले के लिमदी कस्पे में 69 वर्षिय बुजूर्ग की भी लाइन में लगने के दौरान हार्ट अटेक से मौथ हो गई मुंबई के गुवांडी शेत्र में एक दमपत्ती को अपना नवजाद बच्चा खोना पड़ा बच्चे को तेज बुखार था और आरोप है कि अस्पताल ने 500 वा 1000 के नोट लेने से मना कर दिया था यूपी की मैन पूरी में अस्पताल के पुराने नोट लेने से इंकार करने के बाद एक और बच्चे की मौथ हो गई थी विशाखा पटनम में भी 18 महीने के बच्चे की जान सिर्फ इस वजह से चली गई कि अस्पताल वालों ने पुराने नोट लेने से मना कर दिया था पटना में नोट बंदी की कवर सुनने के बाद एक व्यक्ति की हार्ट अटैक से मौथ हो गई उसके बेटी की शादी होने वाली थी और व्यक्ति को लगा कि दूल हाथ दहेज में पुराने नोट नहीं लेगा वहें केरल के अला पुज्जा में पिचतरवर्शिय कार्थिकेन बैंक के बाहर गिर गए और उनकी मौके पर ही मौत हो गई इसी तरह करनाटक के उडूपी में 96 वर्शिय बुजूर्ग की लाइन में खड़े-खड़े मौत हो गई बैंक तब तक खुला भी नहीं था नोट बंदी के फैसले ने लोगों का जीवन पूरी तरह अस्तव्यस्त कर दिया है गंटो कतार में खड़े लोगों की हिम्मत भी जवाब देने लगी है सरकार के इस फैसले से कहीं लोगों की आखे नम हैं तो कहीं लोगों में गुस्ता देखा जा रहा है और शायद यही वज़ा है कि नोट बंदी का फैसला सुप्रीम कोर्ट पहुँचा जहां मंगलवार को इस मामले पर सुनवाई हुई लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने भी लोगों को राहत नहीं दी है कोर्ट ने सरकार के फैसले पर रोक लगाने से साफ इनकार कर दिया है हाला कि कोट ने सरकार से कहा है कि वह जनता को हो रही परिशानियों पर ध्यान दे और पैसा निकासी की रकम सीमा को बढ़ाए इस मामले में अगली सुनवाई 25 नवंबर को होगी लेकिन सुप्रीम कोट के इस फैसले से कई लोगों की उम्मीद जरूर तूट गई है अनमंतरी मोदी ने जब नोट बंदी का फर्मान सुनाया तब मानों लगा कि सरकार इसके लिए पूरी तरह से तयार है लिकन अब जो भयानक तस्वीरे देश भर से सामने आ रही है वो इसके बिलकुल उलट है देश में अफराद अफरी का माहौल है सिस्टम सुस्थ है और जनता तरस्थ है लिखते रहे हैं लीवी लाइट